इस वीडियो में हम बात करेंगे HIV Rapid Test के बारे में आप क्या जानेंगे HIV Rapid Test कब करनी चाहिए इसका विंडो प्रियड क्या होता है HIV Rapid Test कितनी बार करनी चाहिए HIV Rapid Test की accuracy कितनी होती है और इस टेस्ट का खर्चा कितना होता है इस समय को करने में 30 मिनिट से भी कम वक्त लगता है इसलिए इसको Rapid के नाम से जाना जाता है इस टेस्ट के और भी फाइदे है कि एक तो 30 मिनिट में हो जाता है छोटी लेबोरटरी में उपलब्ध है छोटे गाव और सहर में भी उपलब्ध है सकता है और यह काफी सस्ता है टेस्ट कहाँ पर उपलब्ध होती है दो आप्शन से एक है Private Laboratory और दूसरा है सरकारी ICTC Center Private Laboratory में इसका खर्चा 200 से 400 रुपे तक का लग सकता है सरकारी ICTC Center में यह मुफ्त होता है अक्सर लोग पूचते कि ICTC में कौन से किसम का टेस्ट होता है तो इसका जवाब है यह Rapid Test होता है वो 3rd generation Eliza Test है इसका रिजल्ट एक यह उससे कम समय में मिल जाता है 32, 33,200 से भी जादा ICTC Center बारत में उपलब्ध दे और यह Center आम तोर पर सरकारी अस्पताल में होते है अब यह HIV Rapid Test का मतलब क्या होता है कि 30 मिनिट के कम समय में टेस्ट हो जाता है 30 मिनिट से कम वक्त में हो जाता है 3rd generation Eliza Test है और इस टेस्ट को करने के लिए Blood की आवशकता होती है इसमें दो टाइप का कीट आता है एक है Line Test जो एक Strip जैसा होता है और दुसरा होता है Tridot Test जिसमें तीन डॉट होते है इसमें एक Control होता है कि टेस्ट परफॉम होने के बाद Control का Color हमेशा Dark होना ही चाहिए यदि Control का Color Dark नहीं है तो टेस्ट को मान्य नहीं किना जाएगा दुबारा करना रहता है और यदि किसी का HIV1 के साइट पर Dark Color आता है तो HIV1 Positive है और किसी को HIV2 के साइट पर Dark Color आता है तो HIV2 Positive है यदि किसी का दोनों आता है तो HIV1 और HIV2 दोनों Positive से और इस किट के अंदर जो रखी हुई चीज होती है वो होता है Antigen उसको पहले से Antigen किट के अंदर रखा होता है और जब किसी इंसान के अंदर खून के अंदर Antibody होता है तो इन दोनों को एक साथ में जूड़ने से इसका Color Change होता है और उसको Positive माना जाता है तो क्या पता लगता है इस Taste में इस Taste में HIV1 और HIV2 के खिलाप में जो Antibody है वो खून के अंदर है के नहीं वो देखा जाता है और Antibody का मतलब यह है कि किसी इंसान के अंदर जब HIV का वाइरस जाता है तो उसके सामने लड़ने के लिए हमारे सरीर में जो सैनिक बनते है उसको Antibody कहा जाता है और इस Taste है वो Qualitative Type की है यानि कि इस Taste में आपको Positive है या तो Negative है Antibody है या नहीं है उतना ही पता चलेगा कितनी मात्रा में Antibody है वो पता नहीं लगता है वींडो प्रीड का मतलब क्या होता है जिस दिन से किसी इंसान के अंदर HIV का वाइरस गया और वो वाइरस हम लेबोर्टरी में साबित कर सके कि इस इंसान को HIV का वाइरस है उसके लिए कुछ वक्त चाहिए होता है और उसके वक्त के बाद ही हम टेस्टे हम उसको साबित कर सकते है उससे पहले हम साबित नहीं कर सकते है तो इस जो अंतराल है जो हमको इंतजार करना है उस इंतजार को आप विंडो प्रीड कहेंगे और अलग-अलग किसम की टेस्ट का विंडो प्रीड अलग-अलग होता है एक जैसा नहीं होता, यहाँ पर हम जो rapid taste है, उसके window period की बात करेंगे, तो window period जो rapid taste का window period है, वो तीन महिने का है, इस taste का window period तीन महिने का है, कुछ और गलत फैमिया होती है लोगों में, वो लोग तीन महिने का window period का मतलब यह समझते है, कि तीन महिने के भीतर मुझे taste कर लेना ह उसके बाद मैं नहीं कर सकता लेकिन इससे उल्टा होता है कि आपको पहले तीन महीने के अंदर आप रेपिटेस्ट नहीं कर सकते हो एक्सपोजर का और उसके बाद आप कभी भी टेस्ट करा सकते हो चार महीने, चार साल, चालिस साल कभी भी और लोग अक्सर पूछते हैं कि का तीन साल हो गया है तो विंडो इसके रैपेट टेस्ट काम करेगी कि नहीं करेगी ङुझा करेगी आप तीन महेने के बाद इस टेस्ट को कभी भी करा सकते हो चाये कितना भी समय गया हो और दूसरा है कि लोग पूछते हैं कि window period सालों तक होता है इसलिए कि आप बार बार टेस्ट कराने की जरूत हुए तो ये बात भी गलत है window period तीन महिने से ज्यादा नहीं होता है और यह आपने तीन महिने पर एक बार टेस्ट करा लिया है और यह नेगेटिव आ गया है उसके बाद आपको किसी किसम का टेस्ट कराने की आवशकता नहीं है तो इसी rapid टेस्ट आपको कब करा सकते हो तो window period तीन महिने है इसका मतलब है कि rapid टेस्ट आप तीन महिने के बाद कभी भी करा सकते हो अब positive या तो reactive का क्या मतलब होता है यदि किसी का test का report में positive या तो reactive लिखा हुआ आता है तो इसका मतलब ए है कि उसके खून के अंदर HIV के सामने लड़ने वाले antibody हाजिर है और इसके लिए उसको HIV का विमारी है और negative या तो non-reactive आता है तो इसका क्या मतलब है तो इसका मतलब ए है कि खून में पर्यात मात्रा में antibody नहीं है या तो बिल्कुल antibody नहीं है इसलिए और यदि ओर टेस्ट उसने तीन महीने के बात कराया है तो ये confirm हो जाता है कि उस इंसान को exposure से HIV नहीं हुआ है कभी कबार result में indeterminate, echococcal या तो invalid लिखा हुआ आता है तो इसका मतलब ए होता है कि जो भी टेस्ट हुआ है उसमें कई problem है ना तो वो positive है ना तो वो negative है तो आपको फिर से rapid test कुछ समय बात कराना है या तो इस से higher test यानि कि HIV DO या तो PCR वाला test आपको अभी कराना है status को confirm करने के लिए अब test का result negative आए तो क्या करे यदि आपने आपका rapid test exposure से ती आखरी जो exposure है उससे तीन महीने के बात कराया है तो आपको आगे कोई test कराने की जरुवत नहीं है आपका ए रिपोर्ट final मना जाएगा और यदि आपने exposure से तीन महीने के भीतर ही ए रिपोर्ट करा लिया है तो आपको ए रिपोर्ट दुबारा कराना रहेगा और ओ रिपोर्ट आपको दुबारा कराना है कि जब आपका exposure का तीन महीने का समय हो जाए तब आपको दुबारा रिपोर्ट कराना रहेगा और ओ नेगेटिव आने पर उसके बाद आपको कोई रिपोर्ट नहीं कराना है अब positive आए तो क्या करें तो आपको दूसरे किसम की दो और rapid test जो दूसरे principal से हो या तो दूसरी company से हो दूसरी laboratory से हो वो दो और rapid test कराना है और तीनो rapid test negative positive आए तब आप confirm माना जाओगे कि किसी इंसान को HIV positive है या दूसरा option रहता है कि उस इंसान को जिसका पहला rapid test positive आया तो उसको confirmations के लिए 4 generation ELISA test यानि कि HIV DO, HIV Combo या तो HIV Antigen P24 plus Antibody के नाम से भी जाना जाता है वो test कराना रहेगा अक्सर लोग पूछते हैं कि sir मैंने तीन महिने पर रेपिटेश कराया था अब negative आ गया है तो मुझे वापस कराने की जरूत है या नहीं तो इसका सीधा जवाब है no, नहीं, ना यदि आपका तीन महिने पर रेपूर्ट नेगेटिव आ गया है तो उसके बाद आपको और कोई रेपूर्ट कराने की जरूत नहीं है इस टेस्ट की accuracy कितनी होती है यदि आपने window period यानि की तीन महिने के बाद ये टेस्ट कराया है और ये टेस्ट आपका negative आता है तो आपको और कोई रेपूर्ट नहीं कराना होता और इस negative रेपूर्ट को confirmation के लिए कोई और रेपूर्ट की जरूत नहीं होती है लेकिन यदि किसीने report किराया है रे positive है तो positive report को confirmation करने के लिए या तो दो और rapid test या तो इससे higher जैसे कि for generalizer test या PCR test या तो western blot test करान की जरूत होती है लेकिन negative वालों को window period के बाद test कराया है तो negative test को confirmation के लिए कोई जरूर्ट नहीं होती कोई और test की सिर्फ और positive लोग आते हैं तो उसको वापस repeat test का और confirmation test की जरूत होती है और इस ticket को नियत समय पर भी देखना होता है result देखना होता है मानलों किसी test का नियत समय window पर जो observation का time है वो 10 minute है तो आप उसको मानलों दो दिन के बाद घर पर जाके देखते हैं और उसमें कुछ हलका सा color आता है तो गलत है इसका जो भी हम इसके देखना होता है उसको नियत समय पर ही देखना होता है नियत समय चला जाए उसके बाद आपको कीट के अंदर को रोलों कोई color में बदलाव आता है तो उसके लिए आपको चिंता नहीं करनी है और नेगेटीव में से positive नहीं बन रहे हो और अक्सर लोग पूछते हैं कि A.R.T. इलाज के बाद टेस्ट में कोई बदलाव आएगा हमारा रिपोर्ट पॉजिटिव है तो नेगेटिव होगा के नहीं होगा तो इसमें कोई चैंजिस नहीं आएगे आपका रिपोर्ट पॉजिटिव है तो पॉजिटिव ही रहेगा आपका एंटिवाड़ी जो बाड़ी के अंदर है वो जीवन बर रहता है और एक बार जीवन बर रहेट एंटिवाड़ी रहने वाला है तो टेस्ट भी हमेशा के लिए पॉजिटिव ही आएगा मैं HIV AIDS Specialist डॉक्टर केतन राणपरिया यदि आप मेरे से ओनलाइन कंसल्टेशन करना चाहते हो या तो क्लिनिक के अपविमिंट लेना चाहते हो तो इस वाट्स अप नंबर पर आप मैसेज करकर बुक करा सकते हो यहाँ पर कहे गई बात एक आम जानकारी के लिए है समय के साथ विज्ञान बदल सकता है किसी भी जानकारी को अपने जीवन में लागू करने से पहले HIV AIDS Specialist डॉक्टर से व्यक्तिक दुरूप से राय लेना अत्यन्त आवश्चक है थैंक्यू